गया आरपीएफ पुलीस ने चेकिंग के दौरान 22 किलो गांजा के साथ एक व्यक्ति को किया गिरफतार गया RPF के पुलीस ने प्लेटफॉर्म 4 पर गया खड़ी हटिया एक्सप्रेस में चेकिंग के दौरान 22 किलो गांजा के साथ एक व्यक्ति को रंगे हाथ गिरफतार किया है इस अंधर में RPS के सब इंस्पेक्टर विक्तम दिम सिंग ने बताया कि हर रोज की तरह आज भी प्लेटफॉर्म नंबर 4 पर खड़ी हटिया एक्सप्रेस ट्रेंड में चेकिंग के दौरान एवन कोच के बर्थ संख्या एक पर एक आदमी बैठा था और उसके सीट के नीचे तीन बैग रखे हुए थे और उस बैग के बारे में पूछा गया तो बैठा हुआ आदमी घबरा गया और शक के आधार पर अधिकारी के समझ से जब तलाशी ली गई तो उस बैग में रहने वाला है और पांच दिन पहले गांजा लेने के लिए संबलपूर गया हुआ था और जिसे लेकर पटना से राची जाने वाला था इसी क्राम में पुलीस ने गिरफ्तार कर लिया जाने पर जैसा किया जाता है उसमें आप राधिक सक्तों की चानवीन के लिए जांच हो रहा था जांच के दवरान उस गाड़ी के एवन कोच के बर्थ संख्या एक पर एक आधरी बैटे हुए तो उनके सीट के नेचे तीन बैग रखे हुए उस बैटे स्वामीतु के समन में पूछने पर वह थोड़ा घबढ़ा गया जिससे संका होने को उसकी तलासी ले गई गजटेड़ा थी गाड़ी के समझ तो उसमें गांजा रखा हुआ पाया है जिसका कूल बजन 22 किलोग्राम है इंचे पूछताच की गई उसके बारे में इनुन ने बताया कि संभ़पूर से इस गाड़ी से लेके आ रहा है गाड़ी के वाले पछी मी चैंपारन ने के राखा हैं लेकर दाता है? इसे पठना तक की आद्रा करते लगभग केतने रुपे की मुली की होगी लगभग इसका मुली तो अभी ज्यात नहीं है पहली इसे अकराथी की त्यासी रहा है अभी तक तो पुष्टाज में आगे का नहीं बता पाएं उसको जारी है कुष्टाज में आगे को ताते हैं कि क्या मुने चेकिन के दौन पर आगे आता है जी जी डेली चेकिंग होता है उस्वारी का तादी तो के समझ में उसी चेकिंग के दौन ये पड़े गए और उनका गजटेट अधिकादी के समझ पर इनका तलसी लिया गया तो बैग में ये नाजय के पैकेट रहके पाएगा चेए मैं कर दो